Good morning students. Yes बेटा, हम कर रहे थे हमारा लेसन नंबर फिफ्टीन, जिसमें हम लोग क्लैमिटीज़ के बारे में, आपदाओं के बारे में, इमरजेंसी के बारे में रीड कर रहे थे। कल हमने जो टॉपिक किया था उसमें हमने रीड किया था हेल्प बाय गवर्नमेंट, हमारी सरकार हमारी कैसे मदद कर सकती है। उसका नेक्स्ट टॉपिक देखिए बेटा, next one is next one is बेटा मेडिकल हेल्प। मेडिकल क्या हेल्प क्या होती है? मेडिकल का मतलब होता है बेटा हमारी जो आ, हमारी वो स्वास्थ्य की कैसे हेल्प कर सकते हैं। Medical help is required immediately after the calamity has struck. Medical जो हेल्प होती है, जो डॉक्टर्स की हेल्प होती है, वो हमें जैसे ही कोई दुर्घटना होती है उसके तुरंत बाद क्या होती है, चाहिए होती है। The injured people need to be treated without any delay. जो इंजर्ड, जो जख्मी लोग होते हैं, उन्हें बिना किसी देरी के क्या मिलनी चाहिए, आ, बिना किसी देरी से उनको क्या मिलना चाहिए, ट्रीटमेंट मिलना चाहिए, ठीक है। Timely medical help can be save many people life. और हम ये भी कह सकते हैं कि अगर उन्हें तुरंत क्या मिल जाती है, मेडिकल हेल्प मिल जाती है, तो उनसे काफ़ी लोगों की क्या हो जाती है, जान बच जाती है। Mobile medical vans accompanied by equipment, medicine, doctors, nurses and other medical attendants reach the post as soon as possible. जो मोबाइल मेडिकल वैन्स होती हैं, मतलब जो एंबुलेंस होती हैं, ये क्या होती है, इसके अंदर सभी इक्विपमेंट होते हैं, मतलब सभी ज़रूरी उनके जो ज़रूरत का सामान होता है, मेडिसिन होती हैं उसके अंदर, डॉक्टर्स होते हैं, नर्सेज होती हैं, या कोई भी ऐसी चीज़ जो उनके लिए ज़रूरी होती है वो सभी उपलब्ध होती हैं, ठीक है। यस, नेक्स्ट है बेटा, they provide first aid and other medical care. वो क्या करते हैं, सबसे पहले उनको फर्स्ट एड देते हैं, मतलब प्राथमिक उनको उपचार दिया जाता है, और उसके बाद उन्हें कोई भी मेडिकल हेल्प जो ज़रूरत होती है वो दी जाती है। Blood donation camps are arrange by the hospital to the help injured people. और blood donation camp, blood donation का मतलब होता है दान करना, ठीक है, और खून दान, रक्त दान करने के लिए क्या है, ब्लड डोनेशन कैंप लगाए जाते हैं, जिससे वो क्या कर सकते हैं, जो जख्मी लोग होते हैं उनकी हेल्प कर सकते हैं। Ambulances carries injured people to the hospital, clinics in a nearby towns and places that are affected. और एम्बुलेंस होती है वो क्या करती है, जख्मी लोगों को हॉस्पिटल, क्लिनिक्स या कहीं और या दूसरे जगह पे लेके जाने में क्या करती है, लोगों की हेल्प करती है। नेक्स्ट वन is बेटा मिलिट्री हेल्प। मिलिट्री हेल्प क्या होती है, मतलब मिलिट्री का मतलब होता है आर्मी की हेल्प लेना, ठीक है। The army and the air force come forward with the the aids for victims. जो आर्मी होती है, जो हमारी फौज होती है या फिर जो एयर फोर्स होती है, वो भी क्या करती है, विक्टिम्स की हेल्प करने के लिए क्या आती है, आगे आती हैं। Soldiers are both the forces reach and reach the affected area, help the distribution of food, medicine packets and other essential things. दोनों ही जो फोर्सेस के जो सोल्जर होते हैं, जवान होते हैं, वो क्या करते हैं, उस एरिया में आते हैं जहाँ उनकी ज़रूरत होती है, जहाँ जिस एरिया में कोई आपदा हुई होती है, वो क्या करते हैं, हेल्प करते हैं खाना बांटने में, लोगों की हेल्प करने में, मेडिसिन बांटने में और किसी भी ज़रूरी काम में वो क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। Tents and other temporary shelters are set up for the victims and where they are provided for some kitchen facilities. Yes, tent और दूसरी जो टेम्परेरी फैसिलिटी, टेम्परेरी मतलब अस्थायी जो उनको शेल्टर्स या कोई भी और टेम्परेरी विक्टिम्स के लिए जो भी हेल्प चाहिए होती है वो सभी कौन वो प्रोवाइड करवाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है बेटा, some time a fire break at out after some natural disaster. कई बार ऐसा होता है कि किसी भी प्राकृतिक आपदा के बाद क्या होती है, आग लग जाती है। The fire fighters help put out of the fire. तो क्या किया जाता है, फायर फाइटर्स जो बेटा ये दमकल कर्मचारी हैं वो क्या करते हैं, हेल्प करती हैं लोगों की, उससे उस आग को बुझाने में और लोगों की मदद करते हैं। In the case of earthquake, earthquake भूकंप के केस में they also help take out a people from the under debris. Yes, और जब भूकंप आता है तब भी क्या है, दमक-, दमकल कर्मचारी हेल्प करते हैं लोगों की बाहर निकालने के लिए जो मिट्टी के नीचे दबे होते हैं। Media such as newspaper, television and radio channels are also help during these calamities. और मीडिया होता है जैसे, ठीक है, ये क्या करते हैं, न्यूज़पेपर या टेलीविजन या फिर रेडियोज, ये भी लोगों की हेल्प करते हैं ऐसी आपदाओं के समय। They provide information about the victims and ये क्या करते हैं, लोगों को विक्टिम्स और इंजर्ड पीपल्स की क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन देते हैं। Relative and friends of the victims can thus locate their name and their ones. Relative या फिर उनके रिश्तेदार या फिर उनके ब्रदर सिस्टर वो क्या कर सकते हैं, अपने विक-, उन लोगों को ढूंढ सकते हैं जो क्या हो जाते हैं, गुम जाते हैं। नेक्स्ट बेटा, रीबिल्डिंग डिस्ट्रॉइंग प्लेस। रीबिल्डिंग मतलब दोबारा बनाना खराब हो चुके प्लेसेस को। Some time after the calamities occurs the government start a rebuilding damage information infrastructures as such as roads, water, electronic supplies, station so that the safe if another natural calamities occurs. ठीक है, कई बार क्या होता है बेटा, नेचुरल क्लैमिटीज आने के बाद जो गवर्नमेंट है वो उसी जो उनका स्ट्रक्चर, ठीक है, जो गवर्नमेंट क्या होती है रीबिल्ड कर देती है, दोबारा बनाना स्टार्ट कर देती है जो उनका डैमेज हुआ होता है। उसी जैसे किस किस चीज़ों को दोबारा बनाया जाता है, जैसे रोड्स होते हैं, सड़कें होती हैं, या पानी होता है, या इलेक्ट्रिक सप्लाई होती है, इन्हें दोबारा शुरू करने के क्या कर देते हैं, स्टार्ट कर देते हैं, ताकि अगली बार क्या कर सके, वो लोगों की दोबारा हेल्प कर सके। However it is the courage that help the people came out of the tragedy and a start life again. It is the courage that the help people to come out. और ये क्या करता है, लोगों को हिम्मत देता है, करेज देता है, ताकि वो इस आपदा से बाहर आ सकें और अपनी लाइफ को दोबारा क्या कर सके, स्टार्ट कर सके। नेक्स्ट है बेटा हैंडलिंग इमरजेंसीज। हम लोग इमरजेंसी की सिचुएशन को कैसे हैंडल कर सकते हैं, तो देखिए, people may need some help in the case of an accident और इमरजेंसी। लोगों को इमरजेंसी या एक्सीडेंट्स के अंदर क्या हो सकती है, लोगों की हेल्प की ज़रूरत होती है। So they should keep a diary with the emergency numbers of hospitals, fires, police stations, ambulance and always keep in handy. ठीक है, तो लोगों को क्या करना चाहिए, अपने पास एक डायरी रखनी चाहिए जिसमें क्या हो, इमरजेंसी नंबर हो, जिसके अंदर आप किसी भी हॉस्पिटल्स या फिर फायर स्टेशन, ठीक है, या फिर पुलिस स्टेशन या एम्बुलेंस का क्या हो, नंबर हो, ताकि जब भी आपको ज़रूरत पड़े तो आप क्या कर सके, उनको कॉल कर सके। नेक्स्ट है बेटा हमारा बुक वर्क। देखिए, टिक द करेक्ट ऑप्शन क्या है, overflow of water bodies occur during a, जो पानी का ज़्यादा बहाव कब हो जाता है, जब क्या आ जाता है, फ्लड आ जाता है, तो इसमें क्या आएगा, flood. Number B is the stubborn the sudden trembling and shaking of earth is called. धरती का एकदम से कांपना क्या कहलाता है, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं अर्थक्वेक। क्या आएगा, अर्थक्वेक, भूकंप कहते हैं। Number C is cyclones are, cyclone क्या होते हैं, तो साइक्लोन क्या होते हैं, हाई स्पीड विंग, काफ़ी तेज हवा से, काफ़ी तेज गति से हवा का चलना ही क्या लाता है, cyclones. Number D is the device which is use to measure the earthquake is, उस डिवाइस का क्या नेम है जिससे क्या किया जाता है, अर्थक्वेक को, भूकंप को मापा जाता है, तो उसको क्या कहा जाता है, सीजोमीटर। क्या आएगा, seismometer. Next one is which of the following is a non government organisation in the India. आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सी है जो क्या है नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया के अंदर, जो लोगों की क्या करती है, विक्टिम्स की हेल्प करती है। देखिए इसमें कौन कौन सी है, Indian Red Cross Society, International Relief Friendship Foundation और the National Emergency Response Team या फिर कोई और। तो इसमें क्या आएगा, ऑल ऑफ अबव, मतलब इनमें सभी आएंगे। ठीक है, जो सभी हैं ये क्या है, इमरजेंसीज और नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया के अंदर जो लोगों की क्या करती है, हेल्प करती है। Next one is number two, fill in the blanks from the word given in the below box. आपको नीचे एक बॉक्स के अंदर हेल्प बॉक्स, हेल्प वर्ड दिए हुए, आपको उनसे क्या करना है, इनको ठीक है, तो देखिए फर्स्ट क्या है, dash are huge accident caused by the forces of nature resulting in the great loss of a life and property. ये क्या काफ़ी ज़्यादा एक्सीडेंट कॉज कर सकती है फोर्स ऑफ नेचर के द्वारा, जिससे जिससे काफ़ी लोगों की जान जा सकती है और प्रॉपर्टी भी ख़त्म हो जा सकती है। तो इसमें क्या आएगा, नेचुरल क्लैमिटीज़। जो प्राकृतिक आपदाएं होती हैं इससे क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा लोगों को नुकसान होता है, लोगों की डेथ भी हो जाती है और उनकी प्रॉपर्टी को भी क्या होता है, नुकसान होता है। Next one is earthquake are measured on, earthquake को किसके ऊपर मेजर किया जाता है, तो इसमें क्या आएगा, रिचर्ड स्केल। रिचर्ड स्केल जो होता है इसके अंदर अर्थक्वेक को, भूकंप की तीव्रता को क्या किया जाता है, नापा जाता है। Number three is dash are extremely strong winds blowing in the spiral at a very high speeds. ये क्या काफ़ी तेज़ हवाएं होती हैं जो क्या है काफ़ी ज़्यादा तेज़ स्पीड पर क्या करती हैं, चलती हैं। तो ये क्या होते हैं, साइक्लोन्स। क्या आएगा इसमें, साइक्लोन्स क्या होती हैं, काफ़ी ज़्यादा तेज़ क्या होती है, हवा चलती है। Number D is dash carrier and injured people to the hospitals. कौन, यस, इंजर्ड पीपल को, जो जख्मी लोग होते हैं उन्हें एक हॉस्पिटल तक लेके जाने के लिए किसका यूज़ किया जाता है, एम्बुलेंस। तो इसमें क्या आएगा, एम्बुलेंस आएगा। Next one is during emergencies, आपदा के समय people came forward to a dash one who suffered. तो लोग क्या करते हैं, यस, इमरजेंसी के समय लोग क्या करते हैं, आगे आते हैं और लोगों की क्या करते हैं, जो लोग लोगों को हेल्प की ज़रूरत होती है उनको क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। तो इसमें क्या आएगा, हेल्प करते हैं जब लोगों की ज़रूरत होती है। तो ये बुक वर्क आप बुक अपनी बुक में राइट करेंगे और लेसन को रीड करेंगे। Thank you.